कुल्लू जिला मुख्यालय से सटी खराहल घाटी के बिजली महादेव सड़क चौड़ाई के कार्य में ठेकेदार की लापरवाही से जनता को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में पंचायत प्रतिनिधियों ने उपायुक्त कुल्लू आशुतोष गर्ग को समस्या के समाधान के लिए ज्ञापन सौंपा और प्रशासन से जल्द समस्या के समाधान की मांग की।
हम आज जो खराल के जनप्रतिनिधि हैं, इसीलिए डी साहब से मिलने आए थे कि हमारे जो रोड में है वाइडनिंग हो रही अच्छी बात है, चौड़ीकरण होना चाहिए रोड का, लेकिन दिक्कत ये है कि जो पैदल चलने वाले यात्री हैं, श्रद्धालु हैं और स्थानीय लोग हैं, उनको बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। जो गाड़ी वाले हैं उनकी गाड़ी के चैम्बर फट रहे हैं, दो दो ढाई ढाई फीट के जो गड्ढे हैं सड़क में, कोई प्रॉपर तरीके से काम नहीं हो रहा है, अव्यवस्थित तरीके से काम हो रहा है, रोलर वहाँ पर नहीं चलाया जा रहा है, मिट्टी के जो डंपर हैं वो फेंके जा रहे हैं बीच सड़क में और उसे जो वैसे ही जेसीबी से प्लेन किया जा रहा है। रोलर जो है दिखावे के लिए रखा गया है रामशिला के ऊपर, लेकिन उसे जो सड़क में नहीं चलाया जा रहा है ताकि रोड प्लेन हो। पत्थर जो ऊपर को उठ जाते हैं, मिट्टी नीचे बैठ जाती है, जिससे चैम्बर फट रहे हैं। और दूसरा जो धूल मिट्टी के कारण जो है स्थानीय लोगों के घरों में, दुकानों में मिट्टी घुस रही है और जो लोग पैदल चल रहे हैं उन्हें भी जो है धूल के बीच में सुबह नहा धो के आओ, कपड़े साफ लगा के आओ तो बिल्कुल लाल हो जाते हैं कपड़े मिट्टी के कारण। दूसरा वहाँ पर जो जितना ये रोड ऊपर हमारा वाइडनिंग हो रहा है वो उसमें जो क्वालिटी जो है ना वो नहीं है जो होनी चाहिए। विभाग जो है उस इस ओर ध्यान नहीं दे रहा है, ठेकेदार भी लापरवाही बरत रहा है। इसलिए हम चाहते हैं कि वहाँ पानी का छिड़काव हो, एक टैंकर दिन भर जो है उस सड़क में चले। ये आगे दौड़ पीछे चौड़ वाला आ, काम है, क्योंकि चार किलोमीटर तक आगे बढ़े हैं वो, चार किलोमीटर तक खोद दी है सड़क, लेकिन जगह जगह कई जगह छूट छूट गई है उनसे और पीछे जो टायरिंग नहीं हो रही है, ना गटका फेंका गया है, जिससे जो धूल मिट्टी इतनी ज़्यादा उठ रही है, बीमार होने का बहुत ज़्यादा खतरा है, पर्यावरण के लिए खतरा है। हमारे जो बगीचे हैं सेब के, पलम के, नाशपाती के, वो भी जो है सूख जाएंगे, मिट्टी जो उन पर काफ़ी बैठ रही है, दो दो इंच मिट्टी पत्तों पर बैठ रही है। इसलिए हम आज स्पेशल ही यहाँ जिलाधीश महोदय से मिलने आए थे और इन्होंने आश्वासन दिया कि मैं अब विभाग वालों को बुलाऊँगा, विभाग के अधिकारियों को बुलाया जाएगा और उसे जो है इन उनको जो मैं निर्देश दूंगा ताकि वो गड्ढे भी भरे जाएं और वहाँ जो है पानी का छिड़काव भी हो। असल जीरो से लेकर जो है एक किलोमीटर तक ये स्लाइडिंग जोन है। यहाँ जो जिस ढंग से कटिंग की गई है तो यहाँ जगह स्लाइड होगी और आने वाले समय में खतरा भी होगा। और कटिंग तो काफ़ी की गई है, पर जो क्वालिटी जिस ढंग से होनी चाहिए, डंगे जिस तरह से लग रहे हैं वो प्रॉपर तरीके से नहीं लग रहे हैं। इसलिए वहाँ आने वाले समय में भी खतरा है कि मिट्टी तो डाल रहे हैं लेकिन क्रेटों पर उसके पीछे मिट्टी डाली जा रही है, उसके पीछे पत्थर वगैरह डाल डालने चाहिए तो उसके भरान के लिए, उससे भी जो है खतरा है। और लोगों को, लोगों के घरों को भी जो सड़क के पीछे हैं उनको भी नुकसान होने का खतरा है, स्लाइड होने का खतरा है।
नलके लोगों के हैं प्राइवेट, इस सड़क में जेसीबी लगी, मशीनें लगी, वो सारे पाइप तो उखाड़ दिए, लेकिन अब लोगों को जो है, मेरी आज विभाग से ही बात हुई, आईपीएस विभाग की उसमें गलती नहीं है, लेकिन पीडब्ल्यूडी विभाग की गलती है कि ये जो है वो अगर पानी जोड़ भी रहे हैं तो फिर जेसीबी वहाँ से जाती है, फिर खुदाई करती है, पाइपों को फिर तोड़ देती है, जिसलिए तीन तीन महीने महीनों से जो लोगों को पानी पीने का जो है उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, वो बहुत दूर दूर से जो है पानी लाया जा रहा है, बेचारे बहुत दिक्कत में हैं। इसलिए वहाँ पर पानी का एक बार काम हो और प्रॉपर तरीके से हम तो चाहते हैं कि एक किलोमीटर तक आप काम कीजिए, उसके बाद जो है उसे पक्का कीजिए, उसके बाद जो है दूसरे किलोमीटर का काम आगे शुरू कीजिए। लेकिन ये चार किलोमीटर तक उन्होंने खुद खोद खुदाई करके रखी है, मिट्टी धूल के सिवा कुछ नहीं है और लोगों की गाड़ियाँ टूट रही हैं, करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया, पचासों गाड़ियाँ टूट गई वहाँ पर, पचासों कारों के चैम्बर टूट गए।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।